हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushal classes। तो देखिए, आज हम class 12 के एलिमेंट बुक में से चैप्टर नंबर 9 जो कि Indefinte इंटीग्रल का चैप्टर है कि फोर्थ एक्सरसाइज शुरू करने वाले हैं। आज हम इसके पहले तीन क्वेश्चन कंप्लीट कर देंगे। होपफुली अब तक जितना भी मैटर हुआ है आपको सभी समझ आया होगा। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट रहा है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं या टेलीग्राम ग्रुप में अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत कर देते हैं। ओके, सो 9.4 का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट पार्ट। अब इस एक्सरसाइज में एक डिफरेंट पैटर्न जो है वो हमें फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। सो ये है nine x square minus one and d x. अगर डिनोमिनेटर में सिर्फ लीनियर होता, यानी कि वन अपॉन लीनियर, तो ऐसे सिचुएशन में तो लॉग में integration चला जाता है ना। लेकिन अब ऐसा एक पैटर्न है जिसमें डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक भी है और हम कई बार उनको लॉग में भी लेके आएंगे, तो सारा खेल पैटर्न का है। तो देखिए, फ़िलहाल हम कोशिश ये करेंगे कि जितने भी एक्स स्क्वायर वाली टर्म होगी उसका कोफिशिएंट हम वन रखेंगे, ठीक है। फ़िलहाल कोफिशिएंट नाइन है, इस नाइन को हम कॉमन ले लें, तो कॉमन लेते हैं तो नाइन कॉमन लेने के बाद देखिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट तो वन हो गया, लेकिन वन के पास तो नाइन था नहीं, तो अब क्या करें, जिसके पास जो क्वांटिटी नहीं है वो उससे डिवाइड करवा देंगे, ठीक है। किसी के पास कुछ सामान नहीं है, वो सामान लेने के लिए क्या करता है, उधारी ले लेता है, है ना, वो रुपए के नीचे दब जाता है, तो इसको भी हमने नाइन से डिवाइड कर दिया, ठीक है। और न्यूमरेटर सेम, डिनोमिनेटर सेम। अब हमें क्या करना है कि भाई एक्स स्क्वायर में से जो सब्ट्रैक्ट हो रहा है उसको एज इट इज़ नहीं छोड़ना है, उसको किसी के स्क्वायर के रूप में लिखना है। तो देखिए वन किसका स्क्वायर हो सकता है, वन का ही, और नाइन किसका स्क्वायर हो सकता है, थ्री का, है ना। तो हमने वन बाई नाइन को क्या लिख लिया, वन बाई थ्री का स्क्वायर। क्लियर। अब ये जो पैटर्न बना, ये पैटर्न एक्चुअल में किसका होता है, ये होता है वन अपॉन टू ए। ए कौन है, ये जो पावर के अंदर है, यानी कि one by three, and then फिर फॉर्मूला लगता है लॉग ऑफ एक्स माइनस ये ए, इसको हम ए बोलते हैं क्योंकि कांस्टेंट को रिप्रेजेंट करता है, और divided by x plus a, ठीक है, एंड प्लस सी। देखिए मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, आपने इंट्रोडक्शन में किया ही होगा।
देखिए क्या है, अगर हमें integration one upon x square minus a square का करना है तो इसका integration होता है one upon two a log of x minus a upon x plus a, ठीक है, एंड प्लस सी। तो यहाँ पर ए कौन है हमारा, ए हमारा ये वन बाई थ्री है, ठीक है। तो जहाँ जहाँ ए था उसकी जगह वन बाई थ्री आ गया। अब यहाँ हम क्या कर सकते हैं, इस थ्री से ये नाइन कैंसिल कर सकते हैं, थ्री तो क्या बच गया, थ्री इंटू टू सिक्स बच गया नीचे, है ना। और और हम इतना कर सकते हैं कि ऊपर का एलसीएम और नीचे का एलसीएम देखें तो दोनों का एलसीएम क्या आएगा, तीन आएगा, तो वो तो ख़त्म। हमारे पास क्या बचा, थ्री एक्स माइनस वन। देखिए मैं रफ में ऐसे करके दिखा देता हूँ, आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसका भी यही आना था और नीचे भी यही आना था, बस प्लस साइन के साथ, तो दोनों का डिनोमिनेटर कैंसिल, हमारे पास सिर्फ ये दो चीज़ें बची, तो वो हमने ऐसे लिख दी, प्लस सी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट, सिंपल है बिल्कुल। ऐसे ही सेकंड करना है, देखिएगा आपको बस ये छः फॉर्मूलेज हैं ऐसे ऐसे, उन छः फॉर्मूलेज के स्ट्रक्चर से मैच करवाना है। देखिए one minus four x square है, फिर से मैंने थोड़ी देर पहले क्या बोला था, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हम क्या रखेंगे, वन रखेंगे। तो मैंने फोर कॉमन ले लिया, अब नीचे से कॉमन लिया तो नीचे ही बचेगा ना, तो यहाँ तो एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट वन हो गया, लेकिन वन के पास नहीं था तो क्या हुआ, वन बाय फोर, ऊपर same d x same, clear. अब ये जो वन बाय फोर है इसको हमें किसी के स्क्वायर में बदलना है, तो वन बाय फोर किसका स्क्वायर हो सकता है, वन बाय टू का, और एक्स स्क्वायर है ही वन सेम, ये सेम। अब यहाँ पर कौन सा लो लग गया, यहाँ पर भी हमारे पास कुछ फर्स्ट पार्ट जैसा ही लो लगा है कि बिना रूट की कोई ये सिचुएशन है, और ए स्क्वायर माइनस एक्स, इस बार जो वेरिएबल है वो नेगेटिव है, है ना, और ऊपर वाले में देखो वेरिएबल पार्ट जो है वो पॉजिटिव था, बिल्कुल ऐसे ही। तो चलिए मैं इसमें लिख देता हूँ, देखिए क्या बन जाएगा, वन बाय टू ए फिर से, और लॉग ऑफ यहाँ आएगा ए प्लस एक्स, यानी कि one by two plus x and divided by one by two minus x plus c. चलिए देखिए मैं यहाँ लिख देता हूँ क्या है, वन अपॉन इस बार a square minus x square है, वेरिएबल पार्ट नेगेटिव है, ठीक है। तो ये बन जाता है one by two a log of a plus x divided by a minus x plus c, clear.
और यहाँ दो से दो कैंसिल, क्या बचा वन बाय फोर। फिर से ऊपर वाले पार्ट की तरह ऊपर एलसीएम लिया टू आ गया तो वो टू एक्स के साथ मिल गया, और नीचे भी एलसीएम टू आ गया वो भी एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो गया प्लस सी, और दोनों का एलसीएम क्योंकि सेम था तो ऊपर नीचे कैंसिल। क्लियर। तो ये था हमारा सेकंड पार्ट। चलिए थर्ड देखते हैं। बिल्कुल इसी तरह आपको बस फॉर्मूला मैच करते हुए चलना है और कुछ नहीं सोचना। देखिए nine plus twenty five x square d x, फिर से एक्स स्क्वेयर का कोफिशिएंट वन रखना है तो पच्चीस कॉमन ले लिया, हमारे पास क्या बच गया nine by twenty five and x square का कोफिशिएंट वन हो गया डी एक्स। अब ये जो कांस्टेंट टर्म है नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, इसको किस में बदलना है, स्क्वेयर में। तो ये किसका स्क्वेयर है, थ्री बाई फाइव का स्क्वेयर है, plus x square and d x. तो फिर से इस बार ये देखिए कांस्टेंट टर्म भी पॉजिटिव है और वेरिएबल वाली पार्ट जो है वो भी पॉजिटिव है, ठीक है। ऊपर जो फॉर्मूलेज किए थे उसमें कोई एक नेगेटिव का साइन था, देखिए माइनस एंड माइनस है ना, दैट मीन्स कि इससे अलग पैटर्न बन रहा है इस बार। तो इस बार कौन सा पैटर्न बन रहा है बताता हूँ मैं। इस बार पैटर्न बनता है one by a and tan inverse variable part divided by constant part plus c. देखिए लिख देता हूँ, जब तक ये रिपीट नहीं हो रहे हैं छः के छः फॉर्मूले मैं लिख दूंगा, लेकिन जब रिपीट होगा तो मैं ऊपर का ही रेफरेंस दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पैटर्न लगा, one upon constant square plus variable square, तो ये बन जाता है one upon a tan inverse variable upon a plus c. Clear. तो अब देखिए पाँच से ये पच्चीस कैंसिल कर दे पाँच, तो पाँच और तीन नीचे तो पंद्रह बच गया, और यहाँ टेन इनवर्स ये डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर फाइव ऊपर मल्टीप्लाई में चला जाएगा तो बन जाएगा five x by three and plus c. तो ये हो गया हमारा थर्ड पार्ट। चलिए फोर्थ करते हैं, क्या है thirty two minus two x square. ठीक है, ये तो और भी आसान है। <clears throat> एक्चुअली मेरे को डी एक्स राइट साइड में लिखने की आदत है और कोई रीज़न नहीं है, आप साथ भी लिख सकते हैं वन की जगह। तो मैंने क्या किया, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन बनाने के लिए टू कॉमन लिया है ना, सो बत्तीस में से दो कॉमन लेंगे तो सोलह बच जाएगा, क्योंकि दो से डिवाइड करेंगे बत्तीस को तो सोलह ही आना है। एक्स स्क्वायर डी एक्स, पता नहीं यहाँ डी टी क्यों लिखा मैंने, डी एक्स। तो आप देखिए सोलह किसका स्क्वायर होता है, सोलह होता है चार का स्क्वायर है ना, minus x square d x. ऊपर वाले पैटर्न से मैच कर गया ये, क्या होगा one upon two a ये अपना फोर है, and log of a plus x divided by a minus x, है ना, plus c. I think second part से मैच कर गया, तो एक नीचे क्या बन गया, four and four sixteen and log of four plus x divided by four minus x plus c. Clear? तो ये था हमारा फोर्थ पार्ट। चलिए और देखते हैं और है क्या, नहीं है, अब चेंज हो गया। अब आइडेंटिटी चेंज कैसे हो रही है, अब आइडेंटिटी में हमारे पास आएंगे रूट्स, ठीक है। अभी तक रूट नहीं था, अब हमारे पास रूट है। तो चलिए देखिए कैसे करना है। बस कॉमन लेते वक्त आपको ध्यान देना है। फिर रूट की अपनी अलग आइडेंटिटीज़ हैं, वो मैं साथ साथ बताता हुआ चलूँगा। देखिए four x square minus nine d x, ठीक है। देखिए इस बार अब आप रूट में से फोर कॉमन लेंगे, एक्स स्क्वायर से कॉमन लिया फोर, तो क्या बचा, x square minus nine by four बच गया, है ना। लेकिन वो फोर जब रूट की दीवार को फांद कर बाहर आएगा तो चार का रूट कितना हो जाता है, दो, तो यानी कि वो रूट लग कर बाहर आया, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। क्लियर? अब फिर से वही कि भाई आपको कांस्टेंट वाले टर्म जो है उसको स्क्वायर में बदलना है। सो नाइन बाई फोर किसका स्क्वायर होता है, थ्री बाई टू का स्क्वायर होता है। अब वन अपॉन, देखिए पैटर्न ऐसा सही है, इस बार वेरिएबल पार्ट पॉजिटिव है और कांस्टेंट पार्ट नेगेटिव है, लेकिन रूट आ गया इस बार, है ना। तो ऐसे सिचुएशन में इसका जो integration होता है वो होता है लॉग ऑफ सेम रूट। यहाँ पर हम क्या करेंगे, लॉग ऑफ एक्स प्लस यानी वेरिएबल पार्ट, देखिए x जिसका स्क्वायर है x का, है ना, और प्लस के बाद सेम रूट यानी कि x square minus nine by four and plus c. Clear? तो आप इतना ही इसको छोड़ सकते हैं, आपको और कुछ इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। मैं देखिए फॉर्मूला लिख देता हूँ, one upon root x square minus a square d x. तो ये होता है log of variable plus same root, same root यानी कि x square minus a square का रूट प्लस सी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है, इस बार रूट के अंदर ये दोनों पॉजिटिव हैं, है ना, स्माइली बना दी थी मैंने। <laughs> चलिए सेकंड पार्ट नोट करते हैं, क्या है, one upon root four plus x square. अब देखिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट तो इस पार्ट में पहले से ही वन है, तो यानी कि हमें डायरेक्टली कांस्टेंट को स्क्वायर में बदलना है, तो चार किसका स्क्वायर होता है, दो का, एक्स स्क्वायर पहले से ही है, डी एक्स है, ठीक है। सो अब यहाँ पर सेम टाइप का फॉर्मूला लगता है, देखिए इसी तरीके का, बस आपको ये ध्यान रखना है कि रूट हो और रूट के अंदर एक्स स्क्वायर वाली जो टर्म है ना, वो एक्स स्क्वायर वाली टर्म कैसी हो, पॉजिटिव हो, तो हम इसी तरह का फॉर्मूला लगाते हैं, सेम ऐसा ही फॉर्मूला कि लॉग आएगा, वेरिएबल आएगा, प्लस आएगा और फिर सेम वही रूट आ जाएगा जो डिनोमिनेटर में है। देखना, तो ये बन जाएगा हमारा log of variable x plus same root, यानी कि दो का square plus x square plus c, है ना, वही है एग्जैक्टली, कोई चेंजेस नहीं है। चलिए नेक्स्ट। और जब भी आप कोई क्वेश्चन करें, कोई आइडेंटिटी यूज़ करें, कोई फॉर्मूला, तो उसको मेंशन ज़रूर करें, ठीक है। मैं अभी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी ये पहले कर चुका हूँ और थोड़ा टाइम बचाना चाहता हूँ। क्लियर। <clears throat> चलिए और पार्ट हैं इसके, बिल्कुल है, चलिए यहीं कर लेते हैं। थर्ड पार्ट क्या है, one upon root fifteen minus eight x square d x, ठीक है। तो देखिए एट को हमें बाहर लाना है, क्या करेंगे, रूट से बाहर आकर क्या करेगा, रूट एट ही रह जाएगा, बेचारा कुछ कर तो नहीं पाया है ना। तो ये नीचे, अच्छा यहाँ क्या बच जाएगा, fifteen by eight minus x square, clear. फिर से वन अपॉन रूट एट, देखिए रूट एट को हम थोड़ा सा छोटा ज़रूर कर सकते हैं टू रूट टू के रूप में, है ना, क्योंकि रूट एट को क्या लिख सकते हैं, two into two into two ऐसे, और टू का एक पेयर बन रहा है वो बाहर आ गया, बेचारा ये वाला दो अंदर रह गया, ठीक है। अब ये जो हमारे पास फिफ्टीन बाई एट है, इसको हमें स्क्वायर में बदलना है, तो कैसे बदलें, तो ये किसका स्क्वायर बदला जा सकता है, देखिए अब एक बात बताऊंगा, वो ध्यान रखनी है कि जिसको हमें स्क्वायर में बदलना है और वो किसी का स्क्वायर है ही नहीं, कैसे पता करें कि वो किसका स्क्वायर है, तो नहीं पता चल रहा, तो सिंपल सा तरीका है, आप उनका रूट लगा दीजिए, ठीक है, रूट फिफ्टीन और रूट एट, आपको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्लियर। या आप इनका एक साथ रूट भी लगा सकते हैं, दोनों पे बार बार लगाने के बजाय फिफ्टीन बाई एट का कंप्लीट रूट और उसका स्क्वायर, तो बदल गया ना हमारे पास। अब पैटर्न कैसा है, one upon root a square minus x square जैसा पैटर्न है। तो इसमें कौन सी आइडेंटिटी लगती है, चलिए बताता हूँ। वन बाय टू रूट टू तो सेम है, इसकी आइडेंटिटी लगती है actually sine inverse variable part upon ये A constant part plus c. चलिए डिफरेंट है तो मैं लिख देता हूँ one upon root a square minus x square. इस बार वेरिएबल पार्ट नेगेटिव है, ध्यान देना, और ऊपर वाले में क्या था, वेरिएबल पार्ट पॉजिटिव था, तो ये होता है sine inverse x by a plus c. Clear, वैसा ही काम किया है। अब बस हम इतना कर देते हैं, रूट एट को ऊपर लिख दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो ये बन जाएगा one by two root two तो सेम है, साइन इनवर्स रूट एट को मैंने ऊपर लिख दिया, एक्स पहले से ही ऊपर था और नीचे रूट फिफ्टीन रह गया, प्लस सी। क्लियर, तो ये था हमारा थर्ड पार्ट। चलिए फोर्थ करते हैं, one upon x three x square minus twelve. ठीक है, ये आई थिंक सीकेंट की आइडेंटिटी बन जाए या कुछ और, चलिए देखते हैं क्या है। Three x square minus twelve and d x, ऐसा ही है। चलिए सो देखिए यहाँ से सबसे पहले एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट तीन बाहर ले लें, क्या आएगा, रूट थ्री बनकर आ जाएगा। तो बेसिकली हमारे पास अंदर क्या बच गया, अंदर x रूट के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस फोर बच गया, है ना। अब इस फोर को भी हम क्या लिख सकते हैं, किसके स्क्वायर के रूप में लिखा जा सकता है, ये लिखा जा सकता है टू के स्क्वायर के रूप में, है ना। चलिए लिख देता हूँ मैं फटाफट, x square minus two square d x. तो अब एक्चुअल में ये पैटर्न किसका है, ये पैटर्न है। चलिए मैं डायरेक्टली पहले तो आंसर लिख देता हूँ। यहाँ पर ये बनता है वन अपॉन ए, और ए कौन है यहाँ पर, ये टू है, है ना। और फिर ये बनता है secant inverse variable part upon constant part plus c. देखिए क्या है, integration one upon x root x square minus a square d x. तो ये किसके इक्वल होता है, ये होता है one upon a secant inverse x upon a के इक्वल प्लस सी, तो integration की वजह से लगना ही है, है ना। तो ये था हमारा फोर्थ पार्ट। क्लियर। चलिए नेक्स्ट करते हैं, और है क्या, नहीं है। थर्ड क्वेश्चन करते हैं। देखिए आई, इस बार हमें सब्सटीट्यूशन मेथड और लगाना पड़ेगा, ठीक है। देखिए one plus two x raise to power four d x. देखिए एक्स किसका डेरिवेटिव होता है, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव होता है। एक्स स्क्वायर डायरेक्ट तो यहाँ नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन इनडायरेक्ट वे में देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, यानी कि अगर हम X की पावर फोर को ऐसा लिख लें तो एक्स स्क्वायर नज़र आ रहा है। दैट मीन्स कि हमें किसको टी मानना चाहिए, एक्स स्क्वायर को। तो पीछे जो भी हम सीख कर आए हैं वो सब अप्लाई होगा। तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स, एक्स का d x by d t by d t दूसरी तरफ चला जाएगा। तो हमें तो यहाँ से सिर्फ एक्स डी एक्स चाहिए, है ना, ये एक्स डी एक्स, उसके साथ तो तीन है मल्टीपल में, तीन की हमें कोई काम नहीं है, तीन बाहर डाल देंगे तो बन जाएगा one by two d t. यानी कि जो आई है वो आई कैसा हो गया, तीन बाहर ले लिया, एक्स डी एक्स की जगह क्या आ गया, one by two d t आ गया, ऊपर कुछ नहीं है और नीचे one plus two t square बन गया, है ना। ये देखिए टू भी है, वन प्लस भी है और इसकी जगह टी आ गया और उसका स्क्वायर भी था। क्लियर। अब फिर से वही वेरिएबल पार्ट के मल्टीपल में कुछ है, यानी कि कोफिशिएंट वन नहीं है, तो उसको कॉमन ले लें। तो हमारे पास क्या बच गया, वन के नीचे टू और plus t square and d t. तो ये देखिए ये तो थ्री बाई फोर बन गया। अब वन बाई टू को किसका स्क्वायर लिखा जा सकता है, अभी थोड़ी देर पहले बात की थी, जिसका स्क्वायर हमें नहीं समझ में आता क्या करते हैं, उसका रूट लगा देते हैं, है ना, डी टी। तो देखिए one upon constant square plus variable square, तो इसका integration क्या होता है, क्या किया था हमने थोड़ी देर पहले, इसका integration किया था वन बाय ए, ए क्या है वन बाई रूट टू और tan inverse variable part upon a, यही प्लस सी। अब डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर तो ऊपर चला जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा three root two divided by four और यहाँ टेन इनवर्स, ये रूट टू ऊपर ले जाएं क्या आ जाएगा रूट टू, और टी की जगह टी की वैल्यू रख दें, क्या मानी थी x square and plus c. तो ये आ गया हमारा आंसर किसका, फर्स्ट पार्ट का, है ना। चलिए सेकंड पार्ट यहाँ ट्राई कर लेते हैं। आई क्या है three x raise to power five whole divided by one plus x raise to power twelve and d x. अब ये देखिए ये डायरेक्टली तो कोई किसी का फंक्शन या डेरिवेटिव नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन x की पावर पाँच x की पावर छः का डेरिवेटिव होता है और x की पावर बारह को x की पावर छः का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब तो आपको नज़र आ गया होगा कि किसको t मानना चाहिए, x की पावर छः को t मान लेना चाहिए। तो ये बन जाएगा six x raise to power five d x by d t by d t दूसरी तरफ शिफ्ट कर दिया, लेकिन हमें तो सिर्फ x raise to power five d x चाहिए, है ना। तो ये one by six d t दूसरी तरफ, तो जो आई है वो आई कैसा बन गया, थ्री बाहर लिख लिया और x की पावर फाइव डी एक्स की जगह क्या आ गया one by six d t आ गया और नीचे one upon one plus t square बन गया। अब ये किसका फॉर्मूला होता है, थ्री बाई सिक्स तो वन बाई टू हो गया। One upon a square plus x square अभी अभी किया था टेन का, तो ये वन अपॉन ए कितना है, देखिए वन ही है क्योंकि वन को हम वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, है ना। तो ये one by one tan inverse t by one plus c. अब ये तो सिर्फ वन बाई टू रह गया। अब टी के रिप्लेसमेंट में टी की वैल्यू रखें कितनी, x raise to power six and plus c. ये आ गया हमारा सेकंड पार्ट। क्लियर। चलिए नेक्स्ट करते हैं थर्ड। इसमें देखिए अब हमारे पास हमें इसमें कुछ पोर्शन ऐसा नज़र आ रहा है जैसे एक्स स्क्वायर जो है वो तो बिल्कुल सेम नज़र आ रहा है, है ना। और ये फर्स्ट एक्सरसाइज से रिलेटेड क्वेश्चन बन गया। अब कैसे कि फर्स्ट एक्सरसाइज में आपको समझाया जाता था जब अगर डिग्री सेम हो तो ऐसी सिचुएशन में आप जैसा पैटर्न नीचे है बिल्कुल वैसा ही पैटर्न ऊपर भी बनाने की कोशिश कीजिए। तो देखिए एक्स स्क्वायर तो पहले से ही मैच कर रहा है, ऊपर भी नीचे भी, लेकिन ऊपर माइनस वन है जबकि चाहिए क्या प्लस फोर। तो हम ऐसा करते हैं इसमें फोर ऐड भी किया और फोर सब्ट्रैक्ट भी कर दिया और माइनस वन पहले से ही था, है ना। तो अब हम ये कर लेते हैं कि न्यूमरेटर के एक्स स्क्वायर प्लस फोर के नीचे अपना डिनोमिनेटर अलग सेपरेट कर दिया और फिर माइनस फोर और माइनस वन माइनस फाइव के साथ इस पैटर्न को अलग सेपरेट कर दिया, है ना। चार को हम दो का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ तो क्या हुआ, ये कम्प्लीटली कैंसिल, वन बचा और वन का integration क्या होगा एक्स और माइनस फाइव, और ये किसका integration हो गया जिसमें one upon constant square plus variable square होता है, तो ये होता है one upon a tan inverse का। तो वन अपॉन ए, ए क्या है two tan inverse x by two plus c. तो ये आ गया हमारा आंसर, सिंपल। ठीक है, चलिए फोर्थ पार्ट करते हैं। ये आई थिंक सबसे छोटा था, है ना। इसमें क्या है, a x cube plus b x whole divided by x raise to power four plus c d x. देखिए इसमें डायरेक्टली कोई किसी का डेरिवेटिव तो नज़र नहीं आ रहा, लेकिन सेपरेट कर दे तो डेरिवेटिव, जैसे x की पावर फोर का x की पावर क्यूब होता है डेरिवेटिव, लेकिन ये हिस्सा अलग करें तो ये बात बन सकती है। तो हमें इसके साथ ये हिस्सा अलग करना पड़ेगा, है ना। तो चलिए ऐसा ही करते हैं। तो देखिए हमने ए एक्स क्यूब के नीचे x raise to power four plus c को अलग सेपरेट कर दिया एंड प्लस बी एक्स के नीचे अलग सेपरेट कर देते हैं।
ठीक है। सो अब इनको डायरेक्टली तो अलग अलग लेट करना पड़ेगा, तो इसको I one और इसको आई टू मैं बोल देता हूँ। नाउ अब हम सिर्फ I one को लेकर चलते हैं, ठीक है। I one क्या है, a x cube and x raise power four plus c d x. तो यहाँ पर हम क्या करें, एक्स की पावर फोर को टी मान लें, साफ हमें नज़र आ ही रहा है, लेकिन उसके प्लस माइनस में कुछ सी भी है कांस्टेंट, तो उसको भी हमने साथ कवर कर लिया। तो इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, पावर आगे, पावर एक कम, फिर पावर के अंदर डी एक्स का d x by d t, c का तो जीरो हो जाएगा, डी टी हमने दूसरी तरफ शिफ्ट कर दी, लेकिन हमें तो सिर्फ एक्स क्यूब डी एक्स चाहिए, तो वन बाई फोर बन जाएगा इधर आकर, और ये डी टी, ठीक है। तो ये जो I one है वो I one किस में कन्वर्ट हो गया, ए हमने बाहर लिख लिया, एक्स क्यूब डी एक्स की जगह one by four d t ने ले ली, और वन बाई यहाँ क्या रह गया, टी। अब ए बाई फोर तो as it is, one upon t का integration log of t plus c. अब टी के रिप्लेसमेंट में टी की वैल्यू रख देते हैं, जो कि हमने क्या मानी थी, x raise to power four plus c. ये सी और ये सी अलग है, तो हम ऐसा करते हैं यहाँ पर सी वन बोल देते हैं, ठीक है, ताकि इन दोनों में डिफरेंस हो जाए। इस सी को चेंज नहीं कर सकते क्योंकि ये क्वेश्चन का पार्ट है, क्लियर। अब हम आई टू लेके चल रहे हैं, मैं इधर ही कर देता हूँ आई टू, साथ साथ दिखता जाएगा। इसमें से मैंने बी बाहर लिख लिया, x है, और जो x की पावर फोर है उसमें देखिए क्या उसको एक्स स्क्वेयर का स्क्वेयर लिखा जा सकता है, है ना, और d x as it is, clear. तो अब ये देखिए क्या करते हैं, इसमें एक्स स्क्वेयर को टी मान लें, तो हमने एक्स स्क्वेयर को टी मान लिया, तो ये क्या बन गया, two x d x by d t by d t दूसरी तरफ आ गया, लेकिन हमें तो ऊपर सिर्फ एक्स डी एक्स चाहिए, तो उस तरफ जाकर one by two d t. तो ये जो आई टू है वो आई टू किस में कन्वर्ट हो गया, बी अपनी जगह, एक्स डी एक्स की जगह one by two d t ने ले ली, और नीचे वन अपॉन टी स्क्वेयर। अब सी को क्या लिख सकते हैं, देखिए सी को हम लिख सकते हैं रूट सी का स्क्वेयर, क्योंकि हमें स्क्वेयर में चाहिए होती है ना वैल्यूज़। तो ये देखिए बी बाई टू तो एज it is. अब ये किसका पैटर्न बन गया, टेन इनवर्स का बन रहा है या कुछ और बन रहा है, यस ये टेन इनवर्स का बन रहा है, जो कि क्या होता है वन अपॉन ए, ए कौन है root c and tan inverse variable by constant and plus c. तो टी की जगह टी की वैल्यू रखें, तो देखिए टी की जगह टी की वैल्यू रखते हैं तो टी क्या है, एक्स स्क्वेयर और नीचे रूट सी प्लस इसको बोल दिया हमने सी टू, ठीक है। अब हम इस आई की वैल्यू जानना चाहते हैं, तो I actual में किसके इक्वल हो जाएगा, देयरफॉर देखिए आई क्या था, I one plus I two के इक्वल था, तो हमें बेसिकली अब यहाँ से I one यानी कि a by four log of x raise to power four plus c एंड फिर आई टू की value b by two root c tan inverse x square by root c, और दोनों के जो कांस्टेंट थे उनके नाम का एक सिंगल कांस्टेंट हमने सी थ्री बोल दिया, कुछ भी आप नाम दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये सी देने से बचें फिलहाल, क्योंकि ये सी क्वेश्चन में है। क्लियर? तो इसी के साथ हमारे फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस हो जाते हैं कंप्लीट। होपफुली आपको पहले तीन क्वेश्चन समझ आए होंगे। कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक भी करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चंस के साथ।